Guys, हम हमारे डेली लाइफ में ऐसे ही छोटे छोटे सेंटेंस को बहुत यूज़ करते हैं, जहां पर हम कहते हैं कि बारिश होने लगी, सूरज निकलने लगा, सूर्य अस्त होने लगा, बूंदा बूंदी बारिश होने लगी, अंधेरा होने लगा। गाइस, इस प्रकार के छोटे छोटे वाक्यों को हम हिंदी में तो बड़ी आसानी से बोल लेते हैं, बट इसे इंग्लिश में कैसे कहा जाता है, इसके लिए कौन से स्ट्रक्चर के यूज़ किया जाता है, आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। चलिए सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर जान लेते हैं। पहले आपको लिखना पड़ेगा सब्जेक्ट, इसके बाद आपको यूज करनी है स्टार्टेड, स्टार्टेड के बाद आपको वर्ब की आईएनजी फॉर्म लिखनी है, इसके बाद ऑब्जेक्ट। और भी एक स्ट्रक्चर है जो आप यूज कर सकते हैं, वो है सब्जेक्ट, इसके बाद आपको लिखना पड़ेगा बिगान टू, इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, इसके बाद ऑब्जेक्ट। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो जाए। अंधेरा होने लगा, it started getting dark, it started getting dark, और you can say it began to dark, it began to dark. मेघ गरजने लगे, it started thundering, it started thundering, और you can say it began to thunder, it began to thunder. बारिश होने लगी, it started raining, it started raining, और you can say it began to rain, it began to rain. सूरज निकलने लगा, the sun started rising, the sun started rising, और you can say the sun began to rise, the sun began to rise. सूर्य अस्त होने लगा, the sun started setting, the sun started setting, और you can say the sun began to set, the sun began to set.